आई भी लगा ना? कि वे अपनी घोशना पर कायम रहेंगे और 22 तरीकों संसत के बार प्रदर्शन भी किसानों के द्वारा किया जाएगा राजदानी दिल्ली के अलिपूर के एक फार्म हाउस में आज किसान नेताओं और दिल्ली पुलिस के आला अधिकारियों की मीटिंग हुई किसानों ने अपनी मांगों को लेकर संसत शेत्र के दौरान संसत के सामने प्रदर्शन करने की घोशना की है लगातार दिल्ली पुलिस इसके विरोध में है और उनका कहना है कि पुलिस के द्वारा किसानों को दिल्ली के अंदर प्रदर्शन करने के लिए आने की अनुमती नहीं है इससे पहले भी किसान और पुलिस की एक बैठक हो चुकी है जिसमें कोई भी फैसला नहीं निकला आज करीब ग्यारा बजे से दो बजे तक मीटिंग चली और इस मीटिंग के दौरान भी जो बातचीत हुई उसमें भी कोई नतीजा नहीं निकला सही किसान मोर्चा के पदादिकारी और दिल्ली पुलिस के आलादिकारी इस मीटिंग में मौजूद रहे पुलिस की तरफ से यह साफ किया गया कि कोविड-19 के नियमों को देखते हुए किसानों को दिल्ली में परदर्शन करने के लिए आने की अनुमती नहीं दी गई लेकिन उसके बावजूद किसान अपनी गोशना को बापस लेने को त्यार नहीं है किसानों की तरफ से अलान किया गया है कि किसान संसत बवन का गेराव संसत चत्र के दोरान ही करेंगे और 22 तरीक को यह समय निर्धारित किया गया है इसमें 200 लोगों का दल संसत में परदर्शन के लिए पहुँचेगा ऐसे में पुलिस की तरफ से लगातार कोशिश की जा रही है कि किसान दिल्ली में प्रवेश ना करे लेकिन किसान इस बात को मानने को त्यार नहीं है महीं दूसरी तरफ दिल्ली पुलिस द्वारा भी पूरी त्यारी की जा रही है सुरक्षा के पुक्ता इंतजमात है जगा जगा पर पुलिस बल तैनात किया गया है कि अभी मीटिंग और होगी आप लोगो ने कुछ नहीं रखी है आज कुछ और नया फॉर्मेट दिया गया कुछ है को डिसकस करेंगे तो क्या कोई कंसेंसस नहीं माने हम कोई कंसेंसस नहीं कि तरह से आप लोग इस पूरे मसले को लेंगे क्योंकि दिलगातार मिटिंग चल रही है आप लोगों की अजय कि किसानों का डेलिगेशन वहां जाएगा पार्लिमेंट की तरफ जंतर मस्कर के पास वहां बैठके जो हमने प्लैंट किया था उसी तरह से सारा करिक्रम होगा शांती पूर्वक तरीक के से होगा पाकी सारी चीजें क्या पूलिस ने पर्विशन दिया आप लोगों ऑलिगेशन वसा-जेधनaren वावार रोगिवन के तरय पूलिस ने होगा ली टीजे बैची डिलीख रहा हमने लिएशन लावावां पंढ़ different ! बाता हम उन